अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? घर में जब पता चलता है कि आज दाल बनी है तो आधी भूख तो लोगों की वैसे ही ख़त्म हो जाती है, लेकिन अगर दाल को आप थोड़े से डिफरेंट स्टाइल में बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मैं आज आपके साथ वही दाल की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। 250 ग्राम दाल को अच्छे से वॉश कर लेंगे, एक पैन में ले लेंगे, एक चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ी सी हल्दी इसमें ऐड कर देंगे और एक नॉर्मल साइज़ की प्याज को ग्रेटर से ग्रेट करके इसमें ऐड कर देंगे और एक लीटर पानी हम इसमें डाल देंगे। कई बार लोग क्या करते हैं कि कुकर में सीटी लगाई और दाल तैयार, लेकिन वो ये नहीं जानते कि दाल गल तो गई है लेकिन अच्छे से पकी नहीं है। तो हम इसको ऐसे ही ढककर लो फ्लेम पर तकरीबन पंद्रह मिनट तक पकाएंगे। और ये देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, दाल हमारी अच्छे से गल गई है। हमें इसी कंसिस्टेंसी की दाल चाहिए थी। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो तड़के के लिए मैंने एक पैन में थोड़ा सा ऑयल ले लिया है, आधा चम्मच राई डाली है, आधा चम्मच मैंने इसमें ज़ीरा ऐड किया है। एक नॉर्मल साइज़ को ऐसे स्लाइस में कट कर लिया है, उसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया। तो हरा धनिया का फ्लेवर दाल में बहुत अच्छा लगता है। धनिया तो दाल में डलता ही है, लेकिन आप लोग ऊपर से डालते हो, लेकिन अगर आप इसको तेल में फ्राई करके डालोगे तो इसका एक अलग ही अमेजिंग सा टेस्ट निकल कर आएगा। आप इस तरीके को ज़रूर ट्राई करके देखें। अब हम इसमें दो बारीक कटी हरी मिर्च भी डालेंगे और थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से और इसको स्प्रिंकल कर देंगे ताकि इसका लुक भी बहुत अच्छा हो जाए। दाल बनकर एकदम रेडी हो गई है। इस तरह से आप दाल बनाएंगे तो बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगी। इसको सर्व करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।